Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ I A S Hindi.
Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? सबसे पहले तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग लगातार मेरी क्लास में मौजूद रहते हैं और बहुत अच्छे तरीके से आपकी जो पढ़ाई हो रही है उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने study I Q I S Hindi channel पर। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर, राजपूत कालीन चित्रकला के बारे में। राजपूत कालीन चित्रकला, क्या यह चित्रकला स्वदेशी चित्रकला है या यह विदेशी प्रभाव से ग्रसित है? आज इसी मुद्दे पर हम लोग चर्चा करेंगे। पिछली दो क्लास से हम लोगों ने दोस्तों इस मामले में चर्चा की है कि एक चित्रकला के बारे में कि जो मध्यकाल में चित्रकला का विकास कैसे कैसे हुआ, किस तरीके से हुआ, ठीक है ना, और क्या यह चित्रकला इस्लाम के विरुद्ध थी, उस पर मैंने पूरी चर्चा की थी। उसके बाद हम लोगों ने दूसरे मुद्दे पर चर्चा की थी और वो थी कि क्या जहांगीर का काल पूरी तरीके से चित्रकला का मध्यकाल में स्वर्णकाल था। हालांकि हमने उसमें सभी पक्षों को देखा, यानी सभी मुगल शासकों की सारी चीजों को देखा था, ठीक है ना। जिन लोगों को जिन लोगों ने अभी तक उस क्लास को नहीं देखा है, पहले उस क्लास को देख लें, दोनों क्लास को, तो आपके चित्रकला से संबंधित मध्यकाल के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। आज उसी संदर्भ में हम बात करेंगे राजपूत कालीन चित्रकला के बारे में और ये चर्चा करेंगे कि राजपूत काल में जो चित्रकला है उसकी विशेषता क्या है, क्या वह स्वदेशी चित्रकला है या विदेशी प्रभाव है, और राजपूत काल में किस किस राजपूत वंश में कौन कौन सी चित्रकला का विकास हुआ, उसकी शैली क्या है, उसकी विशेषताएं क्या है। हम इन सभी मुद्दों पर विशेष तौर पर चर्चा करेंगे। इससे आप लोगों के देखिए सभी तरह के जो क्वेश्चंस हैं, यानी कि आपके प्रारंभिक परीक्षा के या मेंस परीक्षा के, सभी क्लियर होंगे। और साथ के साथ आपको अपनी जो शैली है, यानी कि आपकी अपनी संस्कृति है, अपना जो कहा जाए कि परंपरा है, उसको भी जानने का मौका मिलेगा। कम से कम हमको पता तो चले कि हमारे यहाँ हुआ क्या क्या था। तो आज उस मुद्दे पर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। तो चलिए इस मुद्दे पर हम लोग चर्चा करते हैं। आप सभी लोगों का बहुत बहुत फिर से पुनः स्वागत है आप सभी लोगों के लिए, ठीक है ना। और प्रॉपर तरीके से ढंग से पढ़ते रहिए, ढंग से नोट्स बनाते रहिए। और ये गारंटी है कि जितनी मैंने मध्यकाल की क्लास ली है, अगर उनका सही ढंग से आप नोट्स बना लेंगे और अपने लिए इस कंटेंट को तैयार कर लेंगे तो गारंटी है कि आपके क्वेश्चंस प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के बाहर नहीं जाएंगे। ठीक, ध्यान रखने का।
तो आज हम जो बात करने वाले हैं राजपूत कालीन चित्रकला की जो शैलियां हैं उनके बारे में, उनकी विशेषता है उनके बारे में बात करेंगे। देखेंगे तो आपकी बूंदी शैली है, कोटा है, किशनगढ़ है, जयपुर है, बीकानेर है और मालवा शैली है। दोस्तों ये आपके राजपूत काल में इतने राज्यों में, ये इन जो राज्य हैं राजपूतों के, इन राज्यों में चित्रकला की विभिन्न प्रकार की शैलियों का विकास हुआ था। और इनमें देखेंगे तो अधिकांश चित्र आपको कैसे दिखेंगे, धार्मिक चित्र दिखेंगे, ठीक है ना। इवन उनमें विविध प्रकार के जो रंग हैं, गहरे चटक रंग हैं, उनका उपयोग दिखेगा। और विशेष तौर पर राधा कृष्ण और कृष्ण की लीलाओं से संबंधित आपको चित्र मिलेंगे दोस्तों, ध्यान रखेगा। बात आती है कि क्या राजपूत कला पूरी तरीके से स्वदेशी है? हम इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे। और इसमें देखें तो सबसे पहले हम इनकी विशेषताओं को जानने की कोशिश करेंगे कि इनकी विशेषताएं क्या है, और इन्हीं विशेषताओं के आधार पर ही पता चलेगा कि ये कितनी स्वदेशी है या नहीं है। ध्यान रखना। देखिए, इससे पहले हम लोगों ने जो मध्यकाल में चित्रकला पढ़ी थी वो ध्यान रखिएगा, इस्लाम के विरुद्ध कुछ लोगों ने अपने अनुसार उसमें परिवर्तन किया, खासकर मुगल शासकों ने। दिल्ली सल्तनत में तो विकसित ही नहीं हुई थी, लेकिन मुगल काल की एक विशेषता जरूर थी कि अधिकांश राजपूत राजा मुगल दरबार से जुड़े रहे, मुगलों के अधीन रहे, मुगल परंपराओं के संपर्क में आए। इसीलिए मुगलों की जो संस्कृति है उसका प्रभाव भी पड़ा। या ये कह सकते हैं कि भारतीय परंपरा ने मुगलों के यहां जाकर के भारतीय परंपरा की शैलियों को ही विकसित किया था। ये दोनों चीजें हो सकती। बात समझे कि नहीं? क्योंकि मुगल अपने साथ में कोई विशेष चित्रकला तो लेके नहीं आए थे। हाँ, ईरान की जो चित्रकला है, बेहजाद और क्या नाम है उनके जो साथ के उनके जो शिष्य हैं उनके साथ में जरूर हो सकता है कि शैली आई, और उसके बाद कई सारे विदेशी कलाकार भी यहाँ पर आए, विदेशी लोग भी आए, लेकिन अधिकांश चित्रकार जो थे मुगल दरबार में वो भारतीय ही थे। तो स्वाभाविक सी बात है, मुगल काल में ईरानी यानी कि पर्सियन और भारतीय संस्कृति दोनों का मिलन था, दोनों की संस्कृति मिली जुली थी, इसलिए चित्रकला भी कैसी थी, दोनों परंपराओं का मेल थी, ठीक है ना। इसलिए ध्यान रखिएगा। और इसी वजह से जब दिल्ली सल्तनत के बाद मुगल शासन स्थापित हुआ और मुगल शासक जब कमजोर होने लगे सत्तरवीं सदी के बाद, यानी कि शाहजहां के शासनकाल के बाद में, तो मुगल दरबार में जो विभिन्न प्रकार के चित्रकार थे, कलाकार थे, समझिएगा, वो सब राजपूत राजाओं के यहाँ जो उस समय सामंत बन चुके थे, मजबूत शक्ति बन चुके थे, उनके यहाँ जाकर के उनके दरबार में शामिल हो गए और फिर जाकर के इन राजपूत राजाओं ने अपने यहाँ इन कलाकारों को संरक्षण दिया और अपनी कला का विकास किया। इसलिए यह हम नहीं कह सकते कि पूरी तरह स्वदेशी है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रभाव है, यानी कि हम कह सकते हैं अधिकांशतः स्वदेशी है, अधिकांशतः है, लेकिन सीमित स्तर पर सीमित स्तर पर थोड़ा सा विदेशी या कह सकते हैं मुगल प्रभाव है, मुगल प्रभाव है, ठीक है ना, लेकिन अधिकांशतः स्वदेशी है। कैसे, ध्यान रखिएगा, ये आप देखेंगे तो ये इस काल की विशेषताएं हैं, इस काल की, यानी कि राजपूतों के समय की जो चित्रकला है उसकी विशेषताएं। पहली बात तो इसमें यथार्थवाद पर बल दिया गया है, ठीक है ना। <coughs> साथ के साथ इसमें आदर्शवाद भी है, ठीक है ना। यथार्थ के साथ साथ क्या है, आदर्श भी है। यथार्थ का मतलब होता है ऐसी चीजें जो उस समय वास्तविक रूप से मौजूद हो, जो जिस समय जो चीज देख रहे हो वो भी हो। तो यानी यथार्थ के साथ साथ क्या है, आदर्श भी है। आदर्श यानी कि ध्यान रखिएगा, आदर्श में मूलतः धार्मिक, यानी कि अपने देवी देवताओं के विभिन्न रूप, अच्छे अच्छे सुंदर चीजों को दिखाने की कोशिश, यथार्थ नहीं, यथार्थ के साथ साथ आदर्श। दूसरी विशेषता, और ये ध्यान रखना, ये जो विशेषता है ध्यान रखना दोस्तों, ये अपनी भारतीय शैली है। कैसी है? भारतीय परंपरा से प्रभावित है। यथार्थवादी चीजें जो थी अधिकांशतः मुगल दरबार की थी, फारसी शैली से प्रभावित थी। यहां पर हमारा आदर्शवाद है, हम अपने देवी देवताओं का जो चित्रांकन करते हैं बड़ा सुंदर और अच्छा करते हैं, ध्यान रखना, ठीक। उसके बाद प्राकृतिक दृश्यों का चित्रांकन है, बिल्कुल सही। अब देखेंगे तो ये राधा कृष्ण हैं, सीनियर उनकी सखियां हैं, उनके साथ के लोग हैं, और पीछे देखेंगे तो क्या है, पूरा का पूरा बाग बगीचा, यानी कि हरे भरे पेड़ पौधे, सारी चीजें। ये चीज ध्यान रखना दोस्तों, ये आपके मुगल काल में ना के बराबर था। ये अपनी खुद की स्वयं की विशेषता है।
ध्यान रखना, प्राकृतिक दृश्यों का शामिल करना यह स्वयं की विशेषता है, इसलिए यह भी स्वदेशी चित्रांकन है। मूल रूप से इसमें सामाजिक धार्मिक विषयों को उठाया गया है। मुगल काल में कोई धार्मिक विषय नहीं था। मुगल काल में दरबार के चित्र थे, पोर्ट्रेट थे, यानी छवि चित्र थे, दरबार के चित्र थे और तमाम तरह के जो कुछ एक प्राकृतिक चीजें हो सकती थी उनके थे। धार्मिक विषय नहीं था। धार्मिक विषय ये राजपूत काल की विशेषता है, क्योंकि हम अपनी भारतीय संस्कृति से जुड़े हुए हैं, हिंदू संस्कृति से जुड़े हुए हैं, अपने हिंदू देवी देवताओं की पूजा पाठ करते हैं, उनको मानते हैं, तो स्वाभाविक सी बात है उनसे संबंधित चीजों को ही हमने इसमें अपनाने की कोशिश की, उन्हीं से संबंधित चीजों की। मिथोलॉजिकल क्या होता है? मिथोलॉजिकल का मतलब होता है ऐसे विषय जो किस्से कहानियों की तरह होते हैं, यानी कि जो पहले कभी किस्से कहानी जो चलते थे उनके होते हैं। किस्से कहानी, यानी कि जैसे आपने देखा था, सुना होगा कि जब कंस अपनी बहन देवकी को वासुदेव के साथ द्वारका छोड़ने जा रहा था तो रास्ते में भविष्यवाणी हुई, यानी बिजली कड़की और वहां से आवाज आई कि तू जिसे छोड़ने जा रहा है, जिस प्रेम जिस बहन से तू प्रेम करता है, इतना मानता है, उसी का आठवां पुत्र तेरी मृत्यु का कारण बनेगा। तो ये कहां से आवाज आई? ये मिथोलॉजिकल है। कहीं पर आप देखेंगे तो कहीं पर एक जो जोड़ा है, बेचारे पति पत्नी या कोई भी व्यापारी किसी पेड़ के नीचे आराम कर रहे हैं जंगल में, और ऊपर पता चला कि तोता तोती यानी शुक और शुकी दोनों बैठ के बातचीत कर रहे हैं और कह रहे हैं कि देखो ये जा रहा है, जिस पत्नी से मिलने जा रहा है, जिस प्रेमिका से मिलने जा रहा है, जहां व्यापार करने जा रहा है, वहां पर ऐसा होने वाला है, यानी वो भविष्यवाणी करते थे। तो इस तरह की चीजों का भी चित्रांकन हुआ है, किससे कहानी, इस तरह की चीजों का, इनका भी चित्रांकन। यह आपकी अपनी खुद की विशेषता है, यह आपकी अपनी विशेषता है, यह आपकी अपनी विशेषता है। स्थानीय वस्त्र आभूषण की परंपरा, मुगल दरबार में चित्रों का जो अंकन किया गया उनमें मुगल शासकों की जो वेशभूषा थी वो मुगल दरबार की थी, वो तुर्की की थी, ईरान की थी, अरब देशों की थी, मुस्लिम संस्कृति से जुड़ी हुई थी। लेकिन जब यहां पर चित्रांकन किया गया तो यह पूरी तरीके से कहती है भारतीय परंपरा से संबंधित है, भारतीय परंपरा से। देखेंगे तो ये देखिए इनके वस्त्र आभूषण, यानी कि नीचे कमर के नीचे सिर्फ अंगरखा पहना गया है, ऊपर हिस्सा है, नीचे गम वो है, ठीक है ना, और एक दुपट्टा डाला गया है, जो भारतीय परंपरा में जिनका उपयोग करते थे, सेम वही है।
देख रहे हैं ना। तो ये है आपकी अपनी खुद की विशेषता। राधा कृष्ण की लीलाओं का चित्रांकन सबसे ज्यादा हुआ है, क्योंकि यह हमारी संस्कृति का एक हिस्सा है। क्यों अब कहोगे राधा कृष्ण की क्यों? क्योंकि राजस्थान गुजरात का जो क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, वहां राधा कृष्ण यानी वैष्णव धर्म को सबसे ज्यादा माना जाता है। इसीलिए वहां पर राधा कृष्ण को कुछ ज्यादा ही पूजा जाता है, ज्यादा ही माना जाता है। यही वजह है कि रसिक प्रिया, भगवत गीता से संबंधित चित्र, ठीक है ना, और कृष्ण की लीलाओं से संबंधित चित्र, रास लीला से संबंधित चित्रों का अंकन ज्यादा हुआ। यह आपकी अपनी विशेषता। और चमकीले रंग का प्रयोग, चटक भटक, देख रहे हैं आप इस चित्र में, देखिए लाल रंग के ये चित्र हैं, कैसे चमकीले। हरे रंग हैं तो हरे रंग भी एकदम उभर के सामने आ रहे हैं, खिले हुए रंग। दूर से देखेंगे तो आपको चित्र दिखेंगे। ये हल्का सा ऑरेंज, डार्क रेड कलर देखेंगे, यहाँ पर ग्रीन कलर है, हरा रंग का है। ये देखिए किस तरह का बेहतरीन पेड़ पौधे, तमाम तरह के केले के पेड़ हैं, पीछे आम और आपके क्या कहते हैं अशोक वृक्ष के पेड़ हैं, ठीक है ना। और ये बाग बगीचा है जहां पर एक छतरी नुमा ये बना हुआ है, जिसे हम क्या कहते हैं, छतरियां कहते हैं, जहां पर राधा कृष्ण बैठे हुए हैं। ये आपकी अपनी शैली है। मुगल दरबार के महल नहीं दिखाए गए इसमें। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो राजपूत चित्रकला है वो पचानवे परसेंट, नब्बे परसेंट से ज्यादा आपकी स्वदेशी चित्रकला है। और क्यों है ये आप अब बता सकते हैं। यहां से क्वेश्चन बनता है, क्या वास्तव में राजपूत चित्रकला स्वदेशी है? तो अब आप आराम से मुख्य परीक्षा में भी लिख सकते हैं और प्रारंभिक परीक्षा के लिए ये क्वेश्चन पॉइंट आपके बन सकते हैं। Everybody it is clear? ध्यान रखिएगा, एक चीज ध्यान रख लीजिएगा, आप यूट्यूब पर पढ़ रहे हैं, यूट्यूब का मतलब हमेशा मनोरंजन नहीं होता, और मेरी क्लास में तो बिल्कुल नहीं। ध्यान रखना, मैं आपके समय की कद्र करता हूं, आपकी मेहनत की कद्र करता हूं, और StudyIQ आपकी मेहनत की कद्र करता है, बस समझ लीजिए। इसीलिए जितने भी लोग आप लोग देख रहे हैं, मैं चाहता हूं कि आप लोग अच्छे तरीके से अपने समय का सदुपयोग करें, अपना भविष्य बनाएं। मनोरंजन के लिए तो बहुत सारी चीजें पड़ी हुई हैं, वो करिए, उसके लिए मना नहीं है, लेकिन शिक्षण संस्थान में एक शिक्षक के तौर पर यह सब संभव नहीं है। बस आपके साथ आप कम जुड़ें, ज्यादा जुड़ें, कम पढ़ें, कोई परेशानी नहीं, लेकिन उतने लोग पढ़ें जो ढंग से पढ़ना चाहते हैं, भविष्य बनाना चाहते हैं। अपने मूल्यों के साथ हम कोई समझौता नहीं करना चाहते। इसलिए मैं टू the point पढ़ाने की कोशिश करता हूं, टू the point अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं, जो जरूरी है आपके लिए, मेरे लिए।
बस। ओके, तो चलिए इसको आगे बढ़ाते हैं। अब राजपूत शैली के अंतर्गत देखते हैं। अब एक एक करके हम उन सभी शैलियों की चर्चा करेंगे दोस्तों, जिन शैलियों का हमने अभी जिक्र किया था कि आखिर वो कौन कौन सी शैलियां हैं। तो मैंने आपको लिस्ट बताई थी, बूंदी शैली, जयपुर शैली, बीकानेर शैली, कोटा शैली, किशनगढ़ शैली, तमाम तरह की शैलियों का चित्रांकन चर्चा की है। तो यहां पर अब सबकी अपनी अपनी अलग अलग कुछ कुछ विशेषताएं भी हैं जिनको हम लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले आती है बूंदी शैली। बूंदी एक रियासत है राजस्थान की, और ध्यान रखिएगा राजपूत शैली की जो चित्र, चित्रकला है उसका विकास सत्रहवीं सदी से ही शुरू हुआ था, सत्रहवीं सदी से शुरू। इसमें खास बात क्या है कि इसमें महिलाओं का जो चित्रांकन किया गया है उसमें महिलाओं के चेहरे जो बताए गए हैं, दिखाए गए हैं, दर्शाए गए हैं, वो थोड़े से गोल और चेहरा थोड़ा छोटा दिखाने की कोशिश की गई है। एक, अब आप देखेंगे तो ये है हल्का सा गोल चेहरा है, देखेंगे गोलाकार देखा गया है, ऐसा नहीं है नुकीले टाइप का नहीं है। और ये महिला सोचिए अपने मिरर में अपने चेहरे को देखने की कोशिश कर रही है। ये देखिए ये चित्र, ठीक। चमकीले और सुनहरे रंगों का प्रयोग, काले रंगों का विशेष प्रयोग, चमकीले और सुनहरे, देखिए पूरा का पूरा सुनहरा बॉर्डर, ये देखेंगे सुनहरा, इनके कपड़ों का सुनहरा पूरा बॉर्डर, काले काले रंगों का जगह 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 पर ये प्रयोग है। ये देखेंगे पूरा डिजाइन में, यानी पेड़ पौधे बने हुए हैं तो उसके किनारे पर जगह जगह काले रंग का विशेष तौर पर प्रयोग है। और चमकीले रंग जो यानी कि दूर से दिखाई देते हैं स्पष्ट, जैसे नीला रंग है, ठीक है ना, लाल रंग है, हरा रंग है, ये देखेंगे तो हरा रंग कैसा चमक रहा है दूर से ही, ठीक है ना, नीला रंग दूर से चमक रहा है ऊपर का, और ये भी देख रहे हैं ना। तो ये सारी जो चीजें हैं यही है चमकीले और सुनहरे रंगों का प्रयोग। अब इसमें जो चित्र हैं प्राकृतिक दृश्यों की इसमें प्रधानता है। यस, इसमें किसी देवी देवता का चित्र विशेष तौर पर नहीं है, लेकिन पीछे देखेंगे तो पेड़ पौधों का प्राकृतिक दृश्य दिखाया गया है। यस, पूरा पीछे क्या है, एक पहाड़ टाइप का दिखाई दिया है, ये रहा पहाड़ है, ये अपने महल के बरामदे में बैठी हुई है, शीशा निहार रही है, अपनी सूरत निहार रही है, ये इनका चित्र है। इसमें जो मूलतः चित्र हैं रसिक प्रिया और राग भैरवी के चित्रों का विशेष तौर पर अंकन किया गया है। तो ये बूंदी शैली की खास बात है, ध्यान रखना। ओके एवरीबॉडी क्लियर? तो यहां पर पेड़ पौधे, घास फूस, तमाम तरह की चीजों का उपयोग किया गया है। इसमें आपको ध्यान, मतलब विशेष तौर पर ध्यान देने की जरूरत है, यानी कि पेड़ पौधे, घास फूस इन सब चीजों का विशेष तौर पर उपयोग किया गया, ठीक है ना, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट, अगली है किशनगढ़ शैली। किशनगढ़ शैली समझ लीजिए कि राजपूत काल की सबसे बेहतरीन शैली में से एक मानी जाती है। इस शैली किशनगढ़ कहां है, ध्यान रखना दोस्तों, किशनगढ़ है जयपुर और अजमेर के बीच में एक रियासत है, ध्यान रखना, जयपुर और अजमेर के बीच में एक रियासत है। और यहां इस शैली की खास बात क्या है, श्रृंगारिक चित्रों पर विशेष तौर पर बल दिया गया है, श्रृंगारिक चित्रों पर, ठीक है ना। और यहां पर इस शैली को बढ़ावा देने में वहां के दो शासकों का बड़ा योगदान है, एक है राजा किशन सिंह और सावंत सिंह, दो लोग, ध्यान रखना, राजा किशन सिंह और सावंत सिंह, इन लोगों ने विशेष तौर पर बढ़ावा दिया, इन्होंने इसको बढ़ावा दिया। ये रहे, ठीक। श्रृंगारिक चित्र, धार्मिक चित्र हैं, ध्यान रखना। काले और सफेद, काले सफेद और नीले रंगों की प्रधानता है, ठीक है ना। काला रंग तो विशेष तौर पर होगा, क्यों होगा, उसके पीछे कारण है, क्योंकि महिलाओं के चित्र सबसे ज्यादा हैं यहां पर, ध्यान रखना। और महिलाएं भी कैसी, एक विशेष प्रकार की शैली में, जिन्हें हम कहते हैं बनी ठनी painting. बनी ठनी का मतलब होता है आपकी राजस्थानी, क्या कह सकते हैं, मोनालिसा कहा जाता है इनको, राजस्थानी मोनालिसा, ध्यान रखिएगा। बनी ठनी का मतलब जानते हैं? देखिए दोस्तों, बनी ठनी का मतलब होता है बन ठन के, यानी कि तैयार होना, यानी कि पूरी तरीके से श्रृंगार सहित पूरा तैयार हो। तो यहां पर अधिकांश चित्र देख रहे हैं, ये बनी ठनी painting है। यहां पर यहां नहीं कि राजकुमारी और रानियों को इस तरह से दिखाया गया है कि वो हमेशा बनी हुई तैयार रहती है, बिल्कुल पूरे साज श्रृंगार के साथ, उनको कहते हैं बनी ठनी, पूरा मेकअप, पूरा श्रृंगार, इसलिए श्रृंगारिक चित्र है। इनमें खास बात क्या है, इनमें खास बात यह है कि इनकी जो नाक है और ठोड़ी है वो नुकीली होती है। आप देखेंगे, ये देखिए, नाक और नुक दोनों चीजें, थोड़ी कैसी है, नुकीली। आंखें कैसी है, बिल्कुल सर्पिलाकार, ये देखिए, ये रही आंखें, बिल्कुल नुकीली टाइप की आंखें, घुमावदार, मछली जिनको मीन टाइप की कहते हैं, मछली के आकार जैसी आंखें। और बाल जो हैं, ये देखिए, घुंघराले बाल, साइड में लट, कैसे कहते हैं लट, एक उंगली से उस लट को घुमाते रहना, ये तो आज की स्टाइल है। किसी को इंप्रेस करना हो तो लड़कियों का पुराना स्टाइल है ये। और सोचिए अभी का नहीं है, ये शुरू से चला आ रहा है। ये देखेंगे, यहां पर देखेंगे, यहां देखेंगे, घुंघराले हुए आपके एक लट लटकी हुई है।
ठीक है ना। पूरा साज श्रृंगार ऊपर से नीचे तक, पूरा सजावट, पूरे गहने वहने के साथ पहने हुए, पूरा मेकअप, पूरा सब कुछ, ये कंसेप्ट है बनी ठनी का, ध्यान रखिएगा। ओके, और ये शैली कहाँ की है? यहाँ की। और इनमें अधिकांश चित्र राधा कृष्ण के भी हैं, तो ये देखेंगे ये राधा कृष्ण के चित्र हैं, ठीक है ना। ये बनी ठनी उसकी painting है। यहाँ राधा को भी दिखाया गया है, तो राधा भी उसी तरह की है, उसी शैली में है, ठीक है ना। और इस सोचिए कि इस शैली को बढ़ावा देने वाले सबसे बड़े चित्रकार उस समय के सबसे बड़े चित्रकार हैं निहाल चंद्र। सबसे बड़े चित्रकार माने जाते हैं यहां के निहाल चंद्र। ओके, जितना आपको पढ़ा रहा है ना बेटा, इससे बाहर पेपर उठा के देख लीजिएगा, UPSC का, पीसीएस का, किसी का पेपर उठा के देख लीजिए, इनसे बाहर क्वेश्चन नहीं जाता है, बस इतना समझ लीजिएगा, ठीक है ना। और इसी बनी ठनी की painting को मैंने बार बार कहा, क्या कहते हैं हम, राजस्थान की मोनालिसा कहा जाता है, ये समझ लीजिएगा। ओके एवरीबॉडी क्लियर? हाँ ठीक। अब ये आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना, जिन लोगों को दो हज़ार चौबीस में एग्जाम क्वालिफाई करना है, ध्यान रखना एग्जाम देना नहीं है, एग्जाम देना है तो आप कहीं भी पढ़ सकते हैं, कहीं भी कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर एग्जाम क्वालिफाई करना है तो हमारे पी टू आई बैच जो इवनिंग में शुरू हुआ है, शाम को छह बजे स्टार्ट हुआ है, और इसके एडमिशन की लास्ट डेट इकतीस जुलाई है। सोचिए अभी बाईस तारीख को बैच स्टार्ट हुआ है, तीन दिन का एक डेमो एक तरीके से मान के चलिए क्या हुआ है, कंप्लीट हुआ है। अब आपके पास तीन से चार दिन बचे हुए हैं। यदि आप दो हज़ार चौबीस में अपना सिलेक्शन देखना चाहते हैं तो इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। टारगेटेड है पूरी तरीके से, इसमें आपके प्रॉपर तरीके से फेज वाइज आपकी स्ट्रेटजी है, और बैच आपके अपनी लैंग्वेज में है, हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश तीनों में है। फीस जो है सत्तर हजार रुपये निर्धारित की गई थी, लेकिन अगर आप एम के लाइव कोड इस्तेमाल करते हैं तो उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जिसके साथ में अगर आप इस कोड को इस्तेमाल करते हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपकी पर्सनल गाइडेंस से लेकर के आपकी पढ़ाई से संबंधित जितनी भी चीजें हैं उन सबको सॉल्व करने की जिम्मेदारी हम लोगों की है, समझ लीजिए। व्यक्तिगत तौर पर आप लोगों को पूरा सहयोग मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा। ओके, अब इसमें रणनीति क्या है, रणनीति देखेंगे तो ये हमारा फोर स्टेज की स्ट्रेटजी है। मैं कई बार बता चुका हूं, हर बार मुझे बताना पड़ता है सिर्फ आपको इसी वजह से कि जो लोग नए जुड़े हुए हैं कम से कम उनको सही चीज पता हो। पहला फेज जो है हम जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले कंप्लीट करेंगे, जिसमें हम प्री और मेंस का फाउंडेशन कोर्स कंप्लीट करेंगे। दूसरा फेज होगा प्रारंभिक परीक्षा का, जनवरी से लेकर के मई तक। इसमें हम प्रारंभिक परीक्षा पर विशेष तौर फोकस करेंगे, test series, current affairs, C SAT और जी एस के सारे सेगमेंट जो इतने इंपॉर्टेंट हो सकते हैं उनका रिवीजन। तीसरी स्टेज होगी मेंस की, मेंस की, जून दो हज़ार चौबीस से लेकर सितंबर तक। जो लोग प्रारंभिक परीक्षा पास करेंगे उन लोगों के लिए, जो नहीं करेंगे उनके लिए तो अलग चलेगा ही चलेगा, पूरा का पूरा मेंस चलना ही चलना है, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। जो लोग प्रारंभिक परीक्षा पास करेंगे उन लोगों के लिए हमारा मुख्य परीक्षा आवासीय कार्यक्रम है, मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम, यहां ध्यान रखिएगा, ये रहा। और इसमें कंडीशन क्या है कि इसमें चार महीने की पूरी तैयारी कराई जाएगी आपको, ठीक, पूरा कंप्लीट चार महीने, ठीक। ये सारी कक्षाएं आपके हमारे अपने स्टडी आईक्यू के ऑफिस में, परिसर में कराई जाएंगी दिल्ली में, और उसके रहने खाने के आपको कोई परेशानी नहीं लेनी है, वो सारा इंतजाम संस्थान की तरफ से होगा। रहना खाना, सिर्फ आपको प्रारंभिक परीक्षा ढंग से पास करनी है, जिसमें हमारी पूरी टीम आपके साथ होगी। और इस समय मेंस में हम सब लोग प्रॉपर तरीके से आपके साथ इतनी प्रैक्टिस करेंगे, इतनी प्रैक्टिस करेंगे हर एक टॉपिक पर, हर एक चीज पर विद मेंटर्स और फैकल्टी, कि आप लोगों का मेंस का रिजल्ट यूं आएगा, फिर समझ लेना। ओके, तो ध्यान रखिएगा। और इसमें जो टारगेट है वो ये है कि कम से कम आपके पचास परसेंट से ज्यादा मार्क्स आए जी एस में, ये टारगेट है, तभी जाकर के एक अच्छी रैंक मिलेगी। ओके, तो इसमें देखेंगे तो ये आपका कंसेप्ट है जून वाला, तीसरा स्टेज। चौथा स्टेज है कि हम उसके तुरंत बाद, मेंस के तुरंत बाद, हम अक्टूबर से ही आपके इंटरव्यू की तैयारी कराना शुरू करेंगे, जिससे कि आप लोगों को इंटरव्यू का प्रॉपर तरीके से तैयारी हो सके। लास्ट के दस दिन पंद्रह दिन में तैयारी नहीं होती, क्योंकि ये पर्सनैलिटी टेस्ट होता है और पर्सनैलिटी में कुछ भी डिफॉल्ट है, कुछ भी पॉजिटिव निगेटिव चीजें हैं, वो दस दिन में बदल नहीं सकती। और UPSC के इंटरव्यू बोर्ड मेंबर जो होते हैं दोस्तों, वो आपकी बाल की खाल उतार लेते हैं, कितना भी प्रैक्टिस करके आइए, अगर वो आपके अंदर नहीं है तो दो मिनट में उतार के रख देते हैं, ये रहा, ये करेक्टर है। दो मिनट में आपको बता देते हैं कि कितना आप रट के आए हैं, कितना रट के नहीं आए इंटरव्यू के लिए, समझ लीजिए। सब भूल जाते हैं उस प्रेशर में, अच्छा हम क्या रट के आए थे। इसलिए इंटरव्यू की तैयारी कई महीनों पहले से होती है, जो चीज आपके अंदर क्या हो जाए, आत्मसात हो जाए। इसलिए हमने उसी पैटर्न पर किया है, लास्ट के दस दिन का कंसेप्ट रखा ही नहीं है, पंद्रह दिन का कंसेप्ट नहीं रखा है इसमें। ओके, इसमें देखेंगे तो आपको मेंटरशिप, यानी कि हर व्यक्ति को एक एक मेंटर दिया जाएगा, जिससे कि आप कोई भी डाउट पूछते हैं वो आपको तुरंत बताएगा। लेक्चर के नोट्स, यानी कि जो क्लास में पढ़ाया जाता है उसके तुरंत के तुरंत आपको नोट्स मिलेंगे, जो क्लास में पढ़ाया जाता है उसके नोट्स हैंड रिटन, ध्यान रखना, वो नहीं प्रिंटेड मटेरियल नहीं, प्रिंटेड मटेरियल तो बुक्स आपको अलग से दे ही रहे हैं, ठीक है ना, टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, लाइव क्लास दे रहे हैं, और मुख्य परीक्षा आवासीय कार्यक्रम। और फीस कितनी? मात्र उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। इससे ज्यादा और क्या चाहिए यार? हम लोग लाखों रुपए दे चुके हैं, लाखों रुपए दिए जाते हैं UPSC के लिए, आपको घर बैठे ये सब कुछ मिल रहा है, ठीक है ना, ध्यान रखना। अब आते हैं अगले टॉपिक पर। अगला टॉपिक है आपकी जयपुर शैली का, ध्यान रखना, जयपुर शैली। जयपुर शैली चूंकि जयपुर में कौन थे? जयपुर में थे कछवाहा राजा।
कछवाहा राजा मानसिंह है, ठीक है ना, जोधाबाई का नाम आपने सुना ही है, मानसिंह और जयसिंह, ये सब जयपुर के अधिकांशतः राजा मुगल दरबार से जुड़े रहे, इसीलिए मुगल चित्रकला से ये प्रभावित है, क्योंकि वहीं के कलाकार भी इनके साथ ही आए, क्योंकि खुद भी वहां जुड़े रहे। एक चीज इनमें साथ के साथ स्थानीय विशेषताएं भी हैं, इनमें भक्ति और श्रृंगार का विशेष तौर पर समन्वय किया गया है, ठीक है ना। उद्यान चित्रकला यानी बाग बगीचों का जो चित्रांकन है वो विशेष तौर पर इसमें किया गया है। बाग बगीचे, उद्यान चित्रकला, प्राकृतिक चित्र और हरे रंग का विशेष तौर पर प्रयोग। अब देख रहे हैं ना, हरे रंग का पेड़ पौधे, बाग बगीचे, देखिए गाय है, गाय का बछड़ा है, ठीक है ना, पूरा एक पेड़ है, पूछा पूरा मैदान है, ये देखिएगा। लाल रंग के बेल बूटे और सुनहरे रंग का प्रयोग। और राजस्थान में सुनहरा रंग तो आप समझ सकते हैं कि राजस्थान में सुनहरा रंग उनके कपड़ों को, बॉर्डर को ढकने के लिए, बेल बूटों बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और painting में तो विशेष तौर पर ये देखेंगे, क्योंकि राधा कृष्ण हैं, भगवान हैं, तो स्वाभाविक सी बात है उनके वस्त्र आभूषण भी सुनहरे रंग के होंगे होंगे, चाहे वो मुकुट पहने, चाहे वो अपने ज्वेलरी पहने, आभूषण पहने, कुछ भी हो ये। और इसमें अधिकांश चित्र कौन से हैं? ला कृष्ण लीला, रासलीला, रामायण और शिकार के चित्र। ये सारी की सारी इस शैली की विशेषताएं हैं जयपुर शैली में, ठीक है ना। हरे रंग की विशेष तौर पर प्रधानता है, ये आप समझ लीजिए। अब देखिए कितना बेहतरीन चित्र, कितना आपका सुंदर आपके सामने दिखाई दे रहा है। चटक रंग, नीले, हरे, ध्यान रखना सफेद रंगों का कैसा उभार निकल के सामने बाहर आ रहा है। यह है आपकी जयपुर शैली। इसी को कहते हैं कला संस्कृति, हमारी अपनी विरासत, हमारी अपनी संस्कृति है। ये पूरी तरह स्वदेशी है। इनमें थोड़ा बहुत प्रभाव है तो मुगलों का थोड़ा बहुत प्रभाव है, थोड़ा बहुत, लेकिन विषय हमारे अपने हैं, विषय सारे स्वदेशी हैं, अपनी योजना संयोजन अपना पूरा है, ध्यान रखना, ये खास बात, ठीक। अगली शैली देखते हैं बीकानेर, राजस्थान, बीकानेर शैली। ध्यान रखना इस पर मुगलों का प्रभाव ना के बराबर है, मुगल प्रभाव ना के बराबर, काफी दूर थी और बीकानेर के जो लोग हैं वो थोड़ा सा मुगलों के दरबार से कम जुड़े रहे, लेकिन इस पर दक्कनी चित्रकला का प्रभाव है। दक्कन यानी कि मालवा से नीचे का जो क्षेत्र है उसका थोड़ा सा प्रभाव यहां पर दिखाई देता है, ठीक ना। इसमें जो चित्र बनाए गए हैं अधिकांशतः चित्र बनाए गए हैं मुस्लिम चित्रकारों के द्वारा। यह विशेष तौर पर इंपॉर्टेंट बात है।
कि इसमें जो चित्र बनाए गए हैं वो मुस्लिम चित्रकारों ने बनाए हैं और उनके जो विषय हैं, विषय हैं हिंदू, यानी हिंदू धर्म के चित्र मुस्लिम कलाकार बना रहे हैं। कलाकार हैं अली रजा, हसन रजा, रुकनुद्दीन, ठीक है ना। और चित्र कौन से? भगवान कृष्ण के, भगवान राम के, ठीक है ना, भगवत पुराण के, ये इनके विषय हैं जिनसे संबंधित चित्र बनाए गए हैं। कृष्ण लीला, बारह मासा, भगवत पुराण, रागमाला, ये सारी चीजें सोचिए। तो एक विशेषता है बीकानेर शैली की, कलाकार सारे मुस्लिम और विषय सारे हिंदू धर्म के, धार्मिक चित्र हैं, प्राकृतिक चित्र बहुत कम है। भगवान कृष्ण को देखिए, ठीक है ना, गोवर्धन पर्वत उठाए हुए हैं, नीचे बहुत सारे जो आपकी गोपियां हैं और कुछ एक लोग हैं वो बैठे हुए हैं, ठीक है ना, ठीक, बाकी कुछ जानवर भी हैं, बच्चे भी हैं, खेल रहे हैं। और ऊपर देखिए उस गोवर्धन पर्वत पर कई सारे महल, पेड़ पौधे तमाम तरह के बनाए गए हैं। कुछ अलग से आपका इंद्र का ऐरावत का चित्र बनाया गया है, जो आपके भगवान थे इंद्र, जिन्होंने पूरे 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 क्षेत्र में क्या कर रखा था, बारिश पे बारिश कर रखी थी, उनका दिखाने की कोशिश की गई है। तो ये पूरा का पूरा धार्मिक है, हिंदू धर्म से संबंधित है। Clear everybody? इन पॉइंट्स को ही आप उठाएंगे ना तो कर ले जाएंगे। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बीकानेर शैली की निम्न में से कौन सी विशेषता नहीं है, तो चार विशेषताएं दे दी जाएंगी, एक कोई अलग दे दी जाएगी, फिर बताइए कौन सी है कौन सी नहीं है बीकानेर शैली की। Okay, clear everybody? आप लोग बस ध्यान रखिएगा, जो मैं पढ़ा रहा हूं उसको ढंग से नोट बनाते जाइए, आपका कुछ भी नहीं छूटेगा। बेशक यूट्यूब है, हम आपसे कुछ नहीं ले रहे, लेकिन आपका कीमती समय ले रहे हैं और उस कीमती समय की आपको कद्र करनी चाहिए और हम भी कर रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो अगली शैली है कोटा। कोटा तो आप जानते हैं, इंजीनियर्स की फैक्ट्री, जहां पर कितने सारे बच्चे आज के समय में सुसाइड कर रहे हैं प्रेशर में, सोचना। लेकिन कभी वो एक राजपूत रियासत हुआ करती थी, कभी, ध्यान रखना। और इसकी खास बात क्या है कि ये इस, ये शैली बूंदी शैली से थोड़ी सी मिलती जुलती है, लेकिन सबसे ज्यादा जो चित्र हैं वो शिकार और प्राकृतिक दृश्यों के हैं, खासकर बाघ और भालू के चित्र, ठीक। खजूर के पेड़ों का विशेष तौर पर चित्रांकन, क्योंकि राजस्थान है, ठीक है ना, शिकार हैं, जंगल के पेड़ पौधे हैं, तो उनमें खजूर सबसे ज्यादा दिखाई देता है, यानी कि खजूर के चित्रों का सबसे ज्यादा अंकन हुआ है तो कोटा की शैली के चित्रों में। यहां पर भी आप देखेंगे, चित्र में देख रहे हैं तो राजा महाराजा साहब जा रहे हैं घोड़े पालकी पालकी हाथियों पर बैठ करके और निकल रहे हैं आपके शिकार करने के लिए, और रानियां वानियां जो हैं उनको विदा कर रही हैं कि ठीक है आप पहुंचिए, जाइए, या फिर उनका स्वागत सत्कार हो रहा है कि वो कुछ करके आए हैं। तो शिकार और ये से इनमें कुछ शाही दरबार के चित्र भी हैं। तो इस तरीके से चित्र को हम कह सकते हैं, ये हो सकता है कि शाही दरबार, शाही आगमन का चित्र हो, ये। लेकिन सबसे ज्यादा प्राकृतिक और जंगली जानवरों के चित्र, शिकार करते हुए चित्र इसी शैली के हैं, कोटा शैली के। ध्यान रखिएगा, ये कुछ हर देखिए हर शैली की अपनी कुछ विशेषताएं होती हैं जिनको आपको ध्यान देने की जरूरत है, बाकी कुछ नहीं करना है, सब कुछ बेहतरीन होगा। बस थोड़ा सा जो मेहनत कर रहे हैं ना, थोड़ा सा नोट्स करके नोट्स बनाते जाइए, इनको रिवाइज कर लीजिए, आपका कोई पॉइंट नहीं छूटेगा, ठीक है ना। चलिए अगली शैली है मालवा शैली। मालवा शैली प्रॉपर कह सकते हैं कि पूरी तरह पारंपरिक और धार्मिक चित्रों की प्रधानता वाली शैली है। यहां कुछ भी नहीं है। राजस्थान की जितनी परंपराएं हैं, चमकीले रंग, नीले हरे और रंगों का प्रयोग, वो सब यहां पर है। सुनहरे रंगों का प्रयोग ये भी यहां पर है, ठीक ना। चटक रंग वो यहां पर है, क्योंकि ये पारंपरिक है और मूलतः धार्मिक चित्रों की प्रधानता है, ठीक है ना। इसमें अधिकांश चित्र रसिक प्रिया और अमरू शतक के बनाए गए हैं, लेकिन रामायण वगैरह के भी हैं। तो ये देख रहे हैं, ये चित्र किसका है? ये रावण है और जटायु का युद्ध है। ध्यान रखिएगा, उनको दिखाने की कोशिश की गई है, इस तरीके से इनको दिखाने के। इसमें क्या किया गया है, इसमें रंगों की जटिलता नहीं है, यानी बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, बल्कि उनको सरल रूप से दर्शाने की कोशिश की गई है, सरलता के साथ चित्र बनाए गए हैं। पूरा देखिए, पूरे इसमें कहां पर आपको कॉम्प्लेक्सिटी दिखाई दे रही है? कहीं नहीं है। सिंपल सा व्हाइट रंग की एक ब्लैक कलर की पट्टी लगाते हुए एक क्या दिखाया गया है, एक कहा जाए कि एक जगह दिखाई गई है। ये लग रहा है जैसे कि क्या है खास बात, जैसे कि आपका क्या हो, रावण के पास क्या था, पवन, आपका जो जहाज था, क्या नाम था उसका, याद आ रहा है नहीं आप लोगों को? वही, ठीक है ना, उस तरह का। और ये जटायु मरे पड़े हैं, लड़ रहे लड़ रहे हैं, सारी चीजें हैं। क्लियर? बहुत सिंपल सा दिखाया गया है, कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। यह है इसकी खास विशेषता। लेकिन इसकी एक विशेषता और भी है, और वो विशेषता है मालवा शैली की ऊपर नीचे पीले रंग की पट्टी का प्रयोग। ये देख रहे हैं, ऊपर और नीचे भी दोनों जगह पर पीले रंग का, सुनहरे रंग की पट्टी का विशेष तौर पर प्रयोग किया गया है। यस, तो दोस्तों ये राजस्थान की शैली है। अब आप समझ सकते हैं कि राजस्थान की जो शैली है किस तरीके से आपके स्वदेशी विषयों को, धार्मिक विषयों को, अपने राजस्थान से जुड़ी हुई संस्कृति को, ध्यान रखना, राजस्थान से जुड़ी हुई संस्कृति, आपके अपने धार्मिक विषय, ठीक है ना, आपके अपने प्राकृतिक रंग, आपकी अपनी संस्कृति, उन सबको उभारने की कोशिश की गई और विभिन्न राजपूताना के जो राज्य हैं उन सब ने इस कला को बढ़ावा दिया, सबने अपने अपने तरीके से वहां की शैली को विकसित किया। ये इसकी खास बात है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये राजपूत शैली है जिसे हम कह सकते हैं कि ये काफी हद तक स्वदेशी है। मुगलों से प्रभाव से इन्होंने इसको बचाया है और यहीं से धीरे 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 आगे आपकी अपनी और नई शैली विकसित होती चली गई, जो हम क्या कहते हैं, भारतीय पारंपरिक शैली। बाद में जाकर के इस शैली पर सोचिए यूरोपीय प्रभाव दिखाई देता है। जब अंग्रेज आ गए, यूरोपियंस आ गए और भारतीय जो क्षेत्र है उस पर जब उन्होंने कब्जा कर लिया तो उन्होंने यूरोपीय कला का प्रभाव भी यहां पर डाला। तब जाकर के हमारे ऊपर क्या दिखाई देता है, यूरोपीय प्रभाव दिखाई देता है। अन्यथा राजपूत काल स्वदेशी है, मुगल काल में ईरानी प्रभाव दिखाई देता है और आधुनिक काल में यूरोपीय प्रभाव दिखाई देता है। हालांकि ध्यान रखना, मुगल काल में यूरोपीय प्रभाव भी है, ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि वहां पर ना हो, वहां पर यूरोपीय भी था, ईरानी भी था, पर्शियन भी था और भारतीय भी था, लेकिन राजपूताना में मूलतः राजपूताना में आपकी भारतीय संस्कृति सबसे ज्यादा है। इसलिए इसको कह सकते हैं कि यह लगभग आपकी पूरी तरह स्वदेशी है। कुछ एक क्षेत्रों को, कुछ एक चीजों को छोड़ दिया जाए तो यह इसकी खास बात है। ठीक, तो समझ में आ गया जो आज का विषय था कि क्या राजपूत शैली स्वदेशी है। अब आप आराम से आंसर लिख सकते हैं, आराम से लोगों को समझा सकते हैं, बता सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। आपका प्रारंभिक परीक्षा, आपकी मुख्य परीक्षा, सारी चीजें आपकी कवर हो जाती हैं, ठीक है ना। अब अगली क्लास हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे जो आपकी अपनी पारंपरिक, आपकी अपनी देशी कला यानी कि लोक कला के बारे में बात करेंगे। इसी पीरियड में पूरे भारत में आम लोगों ने इसको तो अब तक सोचिए कि इस कला को विकसित किया संगठन ने, राजा ने, राजाओं के द्वारा समर्पित, राजाओं द्वारा संरक्षित किए गए कलाकारों ने, लेकिन इसी के साथ हमारे यहाँ चित्रकला की परंपरा जो गांव-गांव में चली आ रही थी, जो आम आदमी से जुड़ी हुई थी, उन लोक चित्रकला के बारे में चर्चा करेंगे। कल की क्लास जरूर देखिएगा आप लोग, इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और लोगों को इसको शेयर करिए, ठीक है ना। और मैंने बाकी जो कहा, जिन लोगों को दो हज़ार चौबीस का एग्जाम देना है वो दो हज़ार चौबीस के एग्जाम के लिए हमारा P two I batch join कर सकते हैं। आपको बेहतर से बेहतर क्वालिटी के साथ आपको अपने लक्ष्य की ओर ले जाने की प्रयास किया जाएगा, ठीक है ना। तो आज इस क्लास को यहीं पर ओवर करते हैं और जिस किसी को मुझसे कांटेक्ट करना है पढ़ाई लिखाई से संबंधित कोई भी चीज पूछनी है, you may ask any time anybody else, कोई भी पूछ सकता है। ये मेरा एम के लाइव कोड है जिसका उपयोग आप किसी भी कोर्स को परचेज करने में, चाहे एन सी ई आर टी हो या करंट अफेयर हो या सी सेट का कोर्स हो या कोई भी कोर्स हो, उस इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपको काफ़ी खास काफ़ी कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है ना। ये मेरा टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और मेल आईडी का रेफरेंस है, Manoj Kumar two point zero, Manoj Kumar two point zero. और स्टडी I Q में देखेंगे तो मेल आईडी है Manoj dot Kumar one at the rate study I Q dot com, ये है। और ये है आपका टेलीग्राम का लिंक जिसके थ्रू आप मुझसे जुड़ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। बहुत सारे लोग मुझसे जुड़े हुए हैं जिनके अपने डाउट होते हैं, पढ़ाई लिखाई से संबंधित कोई भी चीज़ होती है वो मुझसे आपके कांटेक्ट कर सकते हैं और करते भी हैं, और उनको उनके आंसर का रिप्लाई भी मिलता है दोस्तों। तो इसको ज्वाइन करिए, जुड़िए और इसको आगे बढ़िए। बस एक चीज़, अपने समय का सदुपयोग करिए, अपने सपनों को पूरा करिए, उसके बाद ज़िंदगी पूरी आपके सामने है, जैसे चाहे फिर एंजॉय करिए। अभी का एंजॉय लिमिटेड है, कुछ समय के लिए, आगे चल के भारी पड़ जाएगा। बेहतर है कि अभी समय को इस्तेमाल कर लीजिए और आगे पूरी ज़िंदगी एंजॉय करिए, ठीक है ना। All the best, have a nice day all of you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ I A S Hindi.